ओम शांति। आज 20 सितंबर 2023। Aaj ki Murli se हमें गुण सीखने मिलता है अचल अडोल बनने का। शिव बाबा जो नई दुनिया की स्थापना कर रहे हैं वो एक ऐसी दुनिया है जहाँ पर किसी भी प्रकार की हलचल नहीं है, स्टेबिलिटी है, स्थिरता है, एक रस अवस्था है। अब ऐसी दुनिया में चलना है तो हमें अपनी स्थिति भी तो ऐसी बनानी होगी, उस दुनिया के लायक बनना होगा। इसीलिए बाबा बच्चों को अभी पुरुषार्थ कराते हैं संगम युग पर सतयुगी दुनिया के लायक बनने का। अचल अडोल एक रस स्थिर अवस्था हमारी हो। वातावरण चाहे कैसा भी हो, कितना ही हलचल वाला वातावरण हो, परिस्थितियां कितनी ही डगमगाने वाली हो, लेकिन हर परिस्थिति के अंदर हमारी अपनी अवस्था अचल अडोल हो, स्थिर हो, तब हम विजयी बन सकते हैं। अब अवस्था बाहर की परिस्थितियां अनेक प्रकार की होंगी, लेकिन अंदर की अवस्था अचल अडोल रह सकती है केवल निश्चय के आधार पर। और हमारा निश्चय जितना पक्का होगा उतनी हमारी अवस्था हलचल से मुक्त होगी, अचल एक रस अवस्था होगी, स्टेबिलिटी हम बनाए रख सकेंगे। स्थिर है तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। इसके लिए बाबा बच्चों को अटेंशन दिलाते हैं। अपनी अवस्था को स्थिर रखने के लिए सबसे पहला निश्चय चाहिए कि मैं ये शरीर नहीं आत्मा हूँ। जब हम अपने को आत्मा निश्चय करते हैं तो हम इस वर्ल्ड को भी एज ए ड्रामा ना देख पाते हैं साक्षी होकर के, और साथ-साथ हर एक के रोल को भी एक्सेप्ट कर पाते हैं, क्योंकि हर एक आत्मा इस वर्ल्ड स्टेज पर अपना रोल प्ले कर रही है। हम ये रोल नहीं है, इस रोल को प्ले करने वाली सोल है। ये हमारी एक्सेप्टेंस को बढ़ाता है और जब हमारी स्वीकार करने की शक्ति बढ़ जाती है तो हमारे अंदर स्थिरता भी आती है। इसीलिए इम्पोर्टेंट है मैं ये शरीर नहीं आत्मा हूँ ये निश्चय करना। कहाँ पार्ट प्ले कर रहे हैं, कैसा पार्ट प्ले कर रहे हैं, कौन सा पार्ट प्ले कर रहे हैं, वो इम्पोर्टेंट नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट है उस पार्ट को प्ले करते हुए हमारी अवस्था कैसी है, हमारी मानसिक स्थिति कैसी है। अगर उसमें हलचल है तो हम बाहर अपने रोल को परफेक्शन के साथ प्ले नहीं कर पाएंगे। जैसे हीरो पार्टधारी होता है, वो कोई भी पार्ट प्ले करे, चाहे नौकर का, चाहे मालिक का, चाहे पेशेंट का या डॉक्टर का, लेकिन वो हीरो है तो वो हीरो अपने रोल को ना बहुत अच्छी तरह से निभा पाता है।
इसी तरह से हम भी कौन सा पार्ट प्ले कर रहे हैं इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन वो पार्ट को कैसे प्ले कर रहे हैं। हमारी अवस्था अचल अडोल एक रस हो, हमें कोई भी परिस्थितियां हिलाएं नहीं, लेकिन हमारी आत्मिक स्थिति में स्थित होकर अपने आत्मिक गुणों और शक्तियों के साथ अपने रोल को प्ले करें। सदा ईश्वरीय नशे में रहें और अपने रोल को प्ले करें। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।